हेई दोस्तों अभी बहुत ही जल साउमी की तरब से आपको दो नए स्मार्टफोन देखने को मिल जाएंगे मी 10T और मी 10T प्रो तो ये दोनों ही स्मार्टफोन में आपको बहुत ही पारफुल स्पेसिफिकिसन देखने को मिल जाएगा तो सबसे पहले इसके कुछ hands-on images leak हो चुके हैं तो आप देख सते हैं कि मी 10T सीरीज कैसा आपको देखने को मिलेगा और इसके camera design को अगर हम ध्यान से देखे तो ये बहुत ही ज़ादा similar है Vivo X50 Pro के साथ जी हाँ Vivo X50 Pro में जैसे आपको design देखने को मिला था ठीक उसी तरीके का camera casing इस बार भी आपको Mi 10T में देखने को मिल जाएगा और इसके camera के बारे में बात करी रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस बार Mi 10T Pro के अंदर आपको 108 में पिक्सल का main camera lens देखने को मिल जाएगा जी हाँ इसमें जो आपको सबसे बड़ा lens देखने को मिलता है वो ही है 108 में पिक्सल का main camera lens और इसका जो back design है ये आपको बहुत ज़ादा similar मिलेगा Mi 10 के साथ यानि कि कुछ दिनों पहले जो आपको Xiaomi के तरफ से Mi 10 देखने को मिला था वो ही same आपको gradient या फिर वो ही same matte texture देखने को मिलेगा इस बार Mi 10T series के अंदर और इस phone के बहुत सारे specification भी leak हो चुके हैं तो सबसे पहले इसके display के बारे हैं बात करें तो यहाँ पर आपको 6.5 इंच का Full HD Plus AMOLED या फिर OLED डिस्पले देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर side में आपको एक power button देखने को मिलेगा जो side मुझे ने लगता है कि एक fingerprint sensor है तो एक flagship phone होने के नाते मुझे ने लगता है कि इस phone में आपको IPS LCD डिस्पले देखने को मिलेगा लेकिन जो सबसे main और interesting चीज़ है कि इस बार Mi 10T Pro के अंदर आपको 144Hz का high refresh rate का support देखने को मिलेगा जी हाँ एक AMOLED डिस्पले होने के साथ 144Hz का high refresh rate का support होना बहुत ही बड़ी बात है और मुझे लगता है कि इस phone में आपको flagship label का features भी देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको front में एक पंचोल देखने को मिलेगा front selfie camera के लिए और अभी हम बात करेंगे इस phone के processor के बारे में तो Mi 10T series में आपको snapdragon 865 का octa-core processor देखने को मिलेगा जो 5G को inbuilt support करता है और इसके camera के बारे में बात करें तो जैसा मैंने आपको पहले ही बताया कि इस बार इस phone में आपको 108MP का main camera lens देखने को मिलेगा और मुझे लगता है कि इस बार इस phone में आपको पीछे triple camera setup देखने को मिलेगा क्योंकि अगर आप इस camera lens को ध्यान से देखे तो मुझे लगता है कि यह fake है यहाँ यहाँ पर आपको एक color gradient देखने को मिलेगा मतलब एक object दिया गया है जो fake camera जैसे आपको देखने को मिल रहा है और battery की बात करें तो इस बार Mi 10T series में आपको 5000 mh का big battery देखने को मिलेगा और इसके अंदर कितना जादा fast charging का support मिलेगा यह अभी तक confirm नहीं है तो मेरे खहल से साइद इसके अंदर आपको 65W का fast charging का support मिल सकता है या फिर इस से भी जादा आपको देखने को मिल जाएगा तो देखते हैं आने वाले दिनों में मैं आपको इन सभी चीज़ों के बारे में confirm बता दूँगा लेकिन अगर हम इसके pricing को guess करें कि Mi 10T series का price कितना हो सकता है तो इसके अंदर जैसे आप देख सकते हैं बहुत सारे अच्छे-चे features आपको देखने को मिल जाएंगे जो flexic phone में भी देखने को नहीं मिलता है तो अगर आप इसको पिछले variant के साथ compare करता है Mi 10 Pro के साथ तो वो phone आपको अभी इंडिया के अंदर 50,000 के आसपास देखने को मिल जाता है तो इस हिसाब से हमें ऐसा लगता है कि Mi 10T series का price इंडिया में आपको 50,000 से जादा ही देखने को मिलेगा जी हाँ, 50,000 से भी जादा price इस phone का होने वाला है तो मेरे हिसाब से ये बहुत सरे phones के साथ compete करेगा जैसे OnePlus 8 Pro या फिर 8T या फिर Samsung Galaxy Note 20 Ultra के साथ भी ये directly compete कर सकता है तो देखते हैं कि इसका price इंडिया में कितना रहेगा और इसके launch date की बात करें तो ये smartphone आपको बहुत ही जल्द globally देखने को मिल जाएगा सबसे पहले आपको out of India मतलब हर एक countries में September के last week में देखने को मिल सकता है और उसके बाद आपको definitely इंडिया में ये smartphone देखने को मिल जाएगा मुझे ये 100% security लग रहा है कि ये phone इंडिया में आपको जरूर देखने को मिलेगा तो देखते हैं कि कभ ये phone launch होता है इसके बारे में मैं आपको आने वाले दिनों में जरूर अपडेट दे दूँगा तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो आप मेरे चैनल को सस्क्राइब करके हमें सपोर्ट कर सकते हैं तो मिलते हैं अगरे वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग